आज का वीडियो एक बहुत ही स्पेशल वीडियो है आज मैं दिल से बात कर रहा हूँ और आप भी दिल से सुनेंगे मेरे को पता है कि यह जर्नी बहुत डिफिकल्ट है बहुत लोग बहुत सी चीजे जेल रहे हैं इस जर्नी में करने में मैं सिर्फ उनकी बात नहीं कर रहा है जो सीए कर रहा है या जो कोई पढ़ाई कर रहा है मैं सबकी बात कर रहा हूँ हर वो बच्चा जो आज मेहनत कर रहा है में को पता है यह जर्नी बहुत ही दर्धनाग है बहुत सारे ups and downs है बहुत mental distress है and there is a lot of effort बहुत सारी ऐसे बच्चे हैं जो afford भी नहीं कर सकते पढ़ना या बहुत सारी company हो में ऐसे employees काम कर रहे हैं जो दिन रात काम किये जा रहे हैं दिन रात महनत कर रहे है every morning they wake up they are doing classes बच्चे हैं तो और अगर professionals हैं तो office जा रहे है हर दिन महनत कर रहे है और कभी-कभी ना इनसान टूप सा जाता है कि बहुत मैनात हो रही है result नहीं आ रहा result नहीं आ रहा continuous के try कर रहा है result नहीं आ रहा मैं आपको चीज बोलता हूं एक सुख है और इससे बड़ा सुख trust में जिन्दगी में कुछ नहीं है मैं आपको एक किस्ता बताता हूं और आज मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं उससे आपको समझाओंगा मैं CA बना उसके बाद मैंने पैसे कमाए अच्छे पैसे कमाए और उससे मैंने अपनी हर ख्वाइश पूरी की और उससे खुशी भी हुई लेकिन आज मेरी मम्मी का बढ़ने है और जिस कॉन्फिडेंस है मैं अपने मम्मी को एक जोईलरी स्टोर लेके गया और जो मैंने बोला ना जब कि आप जिस चीज को पसंद करो जिस चीज पर हाथ रखो वो मैं ले लूँ बाप के लिए आज जो में को ये खुशी महसूस हो रही है ना जब मैंने उनको वो दिला दिया वो एक लाग का समान है एक लाग सोने में कोई बड़ी बात नहीं है इससे महंगी महंगी चीज है मैंने पहले भी खरी दिया पर जब खुद के लिए लेते है ना तो खुशी होती है वो बोड़े टाइम के होती है लेकिन जब आप अपनी माता पिता के लिए कुछ कर पाते हो ना उनकी खौईशे पूरी करते हो मैं बता दू आज मेरे को दर्द याद नहीं आ रहा है जो सी है कि पूरी जन्नी में मैंने जेला है क्योंकि वो जो खुशी है ना मेरी मम्मी के चेहरे पर कि उनके बेटे ने उनके लिए कुछ किया है वो अन्मोल है बच्चों आज ही वीडियो से मेरा बस एक आपसे इंटेंशन है आप तक पहुंचानेगा हाँ आप लोग मेरी फैमिली के पार्टों मैं आप तक एक खुशी शेयर कर रहा हूँ पर एक बहुत इंपोर्टन चीज है बहुत सारे उब्स्टिकल्स आएंगे जिंदगी बहुत कढ़नाई आएंगे एक्जाम्स आएंगे चुनौतिया आएंगे लोग आएंगे जो आपके लिए जर्णी बहुत डिसिकल्ट बनाएंगे पर याद रखें इस मैनत के उस पार आप उस इनसान को खुशी दे सकते हो उस इनसान की सारी खुआशे पूरी कर सकते हो जिस ने जिस दिन से आप पैदा हुए हो जिस दिन से आपने जनम लिया है उन्होंने सिर्फ दिया है वो हैं आपके माता पीदा उन्होंने आपसे बदले में कभी कुछ नहीं मागा और ना कभी मागेंगे पर जब आप उनको खुशी देंगे आपको जिन्दगी में वो खुशी पराप्त होगे जिसका कोई comparison नहीं है कोई comparison नहीं है आज जो मैं अभी experience कर रहा हूँ ना शायज मैं आपको words में बहुत अच्छे से नहीं बता पा रहा हूँ बड़ मैं बस आप उसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ कित्ती भी difficult हो यह जाद नहीं कि बब आप मत करेंगे क्योंकि आपको भी जनव देखे आज इस इतनी उमर तक लेके आने में भी बहुत कठना ही आपनी माता पिता ने उठाई है जिसका कोई comparison नहीं है जो आप अभी face कर रहा हूँ अपना दर्द सबको बड़ा लगता है लेकिन उस दर्द के उस तरफ जो result आपका वेट कर रहा है उससे आप उस व्यक्ति को खुशी दे रहे हो जो आपके लिए सब कुछ करने के लिए रड़ी है लोग बोलते हैं माता पिता अपने बच्चों के पहले कुछ करने उनके लिए कुछ करने से पहले सोचते हैं नहीं है मैं मानता हूं इस बात को हमें आज बोला जाए ना आग पे चलने के लिए तो पहले हम सोचेंगे कि हमारे पैर जल जाएंगे लेकिन अबारा आपके माता पिता को आपको बचाने के लिए वो करना पड़े वो अपने आपको आध में जोब देंगा और जस दिन से पैदा हो है ना उस दिन से करते हो है मैं बस आपको इतना कहना चाहते हूं ताइम्स आपको आपको टुफर and they will get tougher, but trust me, it's worth everything, you can make them happy, and the day you make them happy, आप खुद में आपको फील होगा कि हाँ, आपने कुछ कर दिखाई। हाँ दोस्त, आपको ये विडियो देख रहे हो ना, तुम भी कर सकते हो, तो कि अगर मैं कर सकता हो ना, तो तुम भी कर सकते हो. All the best for all the challenges that you are going to face in your life. And whatever help you need from me, I will always be there. Thank you so much.